हाई एबडिवन डिस इस आनम वेलकम टो पीएज़ जॉप सिन एडविशन वाज का मेरा एड़ लेक्च्छर कोन ड्रेसोच मजल लोजी को अपकमिंग नाखपुर उनिवर्सिटी फो यह पीएज़ इंट्रेंस टेस्ट जैसे कि हम टाइपस ऑफ रिस टड़ी करते आ रहे है नाखपुर उनिवर्सिटी के लिए जिसमें आज के सेशन में हम लास्ट टाइप आफ रिसर्ट स्टडी करने जा रहे हैं विजिस को रिलेशनल रिसर्ट तो याद रखेगा इंपोर्टन टॉपिक है एक्जाम में आपको इस टॉपिक से टू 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 त्री क्वेशन्स पूछे जाने के चांसेज हैं अच्छे तरीके से सारे आपको एंसी किसको देख लेना है एंट तक ठीक है अब उसी किसासत में आपको बता दू आपको पीएजी इंट्रेंस टेस्ट जो है इस उनिवर्सिटी का वो सेवेंट ऑक्टबर से 20 ऑक्टबर के बीच में कंड़क करवा जाँ प्रॉसस धसको अब लिए आपको पता होना चैए paper पाटन क्या होगा यह पता होना चाहिए तो आपको इन्चोरण बता दू कराए और जिसको नहींसे mm सिक्शे जाता है सब्जेक जिसमें 50- 50 पर 50 marks तो यहां पर section A जो के आपका research में दिल्वाजी होता है उसके लिए हम complete course provide कर रहे हैं जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock tests, revision PDF provide कर रहे हैं सारी चीज़े आपको एक जेके पर देखने मिलेंगी 100% guarantee वाला course है हमारे experts नहीं course design कर रखा है और यहां पर हम आपको यह guarantee देते हैं कि आपको 50 में से 45 MC के इस चैरेक लिए हमारे इसी contents examination में पूझे जाएंगे यह हमारी 100% guarantee होती है तो याद रखे आपको जल से जल इतना हो सके आपको अभी study करना है studies पर focus रहना है आपको कहां से पढ़ना है किस तरीके से पढ़ना है कैसा पढ़ना है सारी चीज़े हमारे course में आपको गाइड करते तो यहां पर आपको हमारे course को परचेस करने के लिए स्क्रीन पर आपको नंबर नज़र आ रहा है इस पर WhatsApp को आपको contact करना है और आप मेरे app के तुरू भी study material को एक्सेस कर सकते हैं जिसके लिए link में आपके साथ comment section as well as description box में भी share कर रहा है so that's it and let's begin with the video कि मैंने आपको previous slide में बता दिया कि हमारे course related तो यहां पर हम short में मैं आपको detail ने बता दू जिससे कि मैंने आपको बता दिया research method logic पर हम आपको complete course provide करते जैसे video lectures है theory और mcqs दोनों video lectures हम आपको provide करते आपको सारे tricks बताते कि आपको किस तरीके से tricks यूज करकर एंसे को सॉल्फ करना है notes काफी simple language में notes है notes में हमने ऐसे points भी cover कर रहे हैं जो कि आपके interview में आपके लिए बहुत helpful होंगे उसलिए के साथ मॉक्टेस मॉक्टेस आपके practice होते रहे थे आपको पता लगता है कि आपके कितनी preparations हुई हैं कितनी और आपकी प्रेपरेशन पाकी हैं and 1500 प्रेशन प्रेशन पीडिएफ जिसमें इस पीडिएफ में हमने 1500 से भी ज्यादा इंपोर्टन एंसे कि उसका वब कर रखे जो के central और government university में पूछे ही गया थे तो आपको जादे से जदा हमारे इस content से ही questions पूछे जाएंगे जैसे कि मैंने आपको बता दिया 100% guarantee की साथ content हम आपको provide करते हैं तो आपको सारी आपकी पास करनी के responsibility हमारी होती तो आपको study material को access कर सकते हैं तो आपको access करने की link में आपके साथ comment section as well as description box में provide कर रखे हैं जिससे कि आप one click में ही वहां से हमारे app के पर one click पर सही हमारे study material को access कर पाऊगा है so that's it and let's begin with the video relational research is to so students this question में में find out करना है co relational research का aim क्या होता है so let's look at option aim to solve a specific problem so here option is incorrect because in applied research applied research में हम कोई practical problem को solve करते हैं और you can say specific problem को solve करते हैं ना के in co relational research that's why here option is incorrect then option b describe the current status of phenomena so again here option b is incorrect because in descriptive research descriptive research में हम कोई भी phenomena topic के current status को describe करते हैं ना के in co relational research that's why here option b is incorrect then we have option c to assess relationships between the variables so here yes option c is correct because co relational research का aim होता है कि कोई variables के बीच का relation find out करें so here remember students या पर आप ने में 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 देख रहे हो co relational means कोई variables के बीच का relation okay so yes जैसे for example researcher को कोई variables के बीच का relation find out करें so यहापर researcher क्या करेंगे कोई भी past data जो होता है और you can say existing data जो होगा उस data को researcher observe करेंगे with the help of statistical tool okay so यहापर researcher के पास already data होगा और उस data को researcher statistical tool में जो mathematics tools से related होगा जैसे graphs और you can say charts के थूँ so यहापर researcher के पास मान लो data है जो exercise यहापर एक one variable है जो exercise है and the second variable is calories burn okay यह second variable होगा so researcher के पास यह दो variables है so researcher ने यह दो variables और यहापर जो data था दो variables का यहापर researcher ने उस data को observe किया analyze किया और researcher ने यह देखा with the help of statistical tool researcher ने यह पाया के यहापर जो लोग exercise जादा कर रहे थे उनमें और this indicates calories burn okay so जो लोग exercise जादा कर रहे थे उनकी calories भी जादा बन हो रहे है that's why here researcher ने यह देखा के exercise और calories burn यह दोनो variables की बीच में कुछ relation है okay that's why here co-relational research का aim यह होते है कि कोई variables की बीच का relation find out करें okay so here option c is the right answer to assess relationships between the variable all right next question co-relational research is so students is question में में find out करना है कि co-relational research क्या होती है so here first option non-experimental yes it is correct because co-relational research में researcher already जो data होता है उसी data को analyze करते है और उस variables की बीच का relation find out करते है so यह आपर researcher को कोई experiment perform नहीं होते है as it is जो data है उसी को analyze करकर कोई relationships find out करना होता है variables के बीच में okay that's why here option is correct then we have option b backward looking again option b is correct because co-relational research को हम backward looking research भी कहते है so here backward means जिस आपको backward word से ही meaning पता चाहर होता है जो past event occur होते है और you can say जो already existing जो data होता है research हो वही co-relational research में उसी data को use करते है to find the relationships between the variables that's why here option b is again correct then option c experimental no it is incorrect because co-relational research में हम कोई experiment perform नहीं करते है क्योंकि already जो data होता है उसी का use करना होता है आप यहाँ पर कोई experiment perform नहीं कर सकते है that's why here option c is incorrect then here correct option is option d both a and b next question in co-relational research researcher so students is question में find out करना है कि co-relational research में researcher variables को कैसे manage करते है so here option a is influence the variable option b manipulates the variables c changes the variables so remember students here influence manipulates and change means three words का meaning same ही होगा कि co-relational research में researcher variables को कै manipulate करते है या फिर change करते है okay so remember students co-relational research में researcher variables को नहीं manipulate करते है नहीं influence करते है और नहीं variables को change करते है because in experimental research experimental research में researcher independent variable को change करते है और you can say independent variable को influence करते है और manipulate करते है but co-relational research में researcher variables को नहीं change करते है नहीं manipulate करते है okay because co-relational research में researcher को जो भी existing data होता है वही data का use करना होता है that's why here co-relational research में researcher को भी variables को manipulate or change नहीं करते हैं, that's why here correct option is option D, none of the above next question data from a co-relational study is usually shown as a so students, इस question में में find out करना है कि co-relational research में research अपने data और result को किस graphic form में show करते हैं so here we have option A, scatter plot then option B, pie chart then option C, bar graph okay, so students here, pie chart pie chart में हम data को circular form में represent करते हैं, this is pie chart, then we have bar graph, so bar graph में data को कुछ ये bar, bar में हम data को represent करते हैं, that's why it is known as bar graph and scatter plot, scatter plot, this is the diagram of scatter plot, okay so here students co-relational research में research अपने data और result को scatter plot के form में represent करते हैं, because scatter plot के help से researcher direction of relationships find out करते हैं, between the variables, okay so, जैसे के आप देख रहे हो, इस graph में, जैसे year increase हो रहा है, so local index भी increase हो रहा है, that means, here researcher ये find out करते हैं के first variable अगर increase हो रहा है, so second variable के increase हो रहा है, या decrease हो रहा है, so here pie chart और bar chart में आप variables की बीच का relation और direction नहीं find out कर सकते हैं, that's why here pie and bar graph will not use in correlational research, okay so here correct option is, option is scatter plot, next question, in correlational research when two variables move in the same direction then it is, so students, इस question में में find out करना है के correlational research में, जब two variables same direction में move करेंगे, so उने हम क्या कहते है, so here option A, positive correlation, so positive correlation कैसा होता है, जैसे for example, smoking, अगर कोई smoking ज्यादा कर रहा है, so and lung cancer, okay, so उनका lung भी ज्यादा effect होगा, means जो person ज्यादा smoke कर रहा है, so उनमें ज्यादा chances होगे, कि उनको lung cancer हो, so आप देख रहे हैं, यह दोनों variable same direction में move कर रहे है, that's why it is known as positive correlation, then we have option B, negative correlation, negative correlation, जैसे for example, junk food and health, okay, okay, so अगर आप junk food, ज्यादा आप junk food खाते हो, so आपका आपकी health क्या हो जाएगी, आपकी health decrease हो जाएगी, health में कुछ ना कुछ आपके problem होगे, so आप देख रहे हो, यह पर आपका first variable upward direction में है, and second downward direction में, so यह पर दोनों variable opposite direction में move कर रहे है, that's why it is known as negative correlation, so here option B is incorrect, then here option C, zero correlation, zero correlation means again, we'll take example, this is for example, अगर आप face wash कर रहे हो, and अगर आप face wash करते हो अपना, so क्या आप आपकी class में first आओगे, so यहाँ पर face wash और class में first आओगे से कुछ relation होगा, क्या, नहीं, because यहाँ पर first variable का और second variable के बीच में कुछ relation ही नहीं है, that's why it is known as zero correlation, यहाँ पर दोनों भी variables के बीच में कुछ relation नहीं होगा, उसे हम कहते है, zero correlation, that's why here option C is again incorrect, so yes, जब भी तो variable same direction में move करते है, so उसे हम कहते है, positive correlation, so here option A is the right answer, next, research shows that the older a person is, the larger their vocabulary, this is an example of, so students, इस question में हमें एक example given है, और हमें find out करना है, यह example किस correlation की example होगी, okay, so what is an example, older a person, means, जो person की age ज़्यादा होगी, then their, larger their vocabulary, means, vocabulary means here, you can say knowledge of words, okay, जिस परसन की age ज़्यादा होगी, उनकी vocabulary भी ज़्यादा होगी, okay, so जिससे आप देखे हुए, दोनो variable जो है, same direction में move कर रहे, okay, जब भी variable same direction में move करते हैं, उन्हें हम कहते है, positive correlation, so this is an example of positive correlation, so here option A is the right answer, moving on to the next question, perfect correlation is when correlation coefficient is, so students, इस question में हमें find out करना है, correlation coefficient की value क्या होगी, जब हम उसे perfect correlation कहेंगे, तो यह आपर perfect correlation coefficient word is new for you, so correlation coefficient, ऐसा coefficient होता है, जो major कहता है, strength of relationships को, okay, strength of relationships, between the variables, means variables कितने strongly relate कर रहे है, so इस coefficient की value, minus 1 से plus 1 के बीच में लाइ करती है, so here minus 1 means perfect negative correlation, and plus 1 means perfect positive correlation, where 0 means there is no relation between the variables, so yes, perfect correlation हम कहता है, जब correlation coefficient minus 1 से plus 1 के बीच में लाइ करो, okay, so here option is plus 1 means perfect positive correlation, so let's say example, जिसे कोई party को vote ज़्यादा मिले है, so उस party को winner होना ही है, और उस party winner होगी, means अगर यहाँ पर एक variable बढ़ रहा है, तो second variable को बढ़ना ही है, that is known as perfect positive correlation, then we have option B minus 1, so minus 1 means perfect negative correlation, जिसे for example, एक train है, और उस train को A से B station move करना है, so अगर train अपनी speed increase करेंगी, so उस train को station B पर जाने के लिए time कम लगेगा, so आप देख रहे हो, यहाँ पर कम लगना ही है, उस train को station B पर move करने के लिए, so आप आप देख रहे हो, एक variable अगर increase हो रहा है, that is known as perfect negative correlation, so here option B is again correct, then option C 0, 0 means there is no relation between the variables, okay, so here correct option is option D both A and B, next question, which of the following statement is true about correlational research, so students इस question में में find out करना है के, कौन सो option correct है about correlational research, okay, so here option A can demonstrate causation, so students here causation means cause and effect, okay, to remember students, correlational research, cause and effect relationships describe नहीं करता है, between the variables, correlational research, बस relation बताता है, between the variables, okay, this is for example, researcher ने कोई CG में ये देखा के, summer में, ice cream, ice cream के cells ज्यादा हो रही थी, और उसी मन्त में, crime rate भी ज्यादा हो रहा थी, okay, so यहाँ पर, आप ये ने कह सकते हो के, ice cream के ज्यादा, cells होने के वज़े से, crime rate increase हो रहा है, बत यहाँ पर आप देख सकते हो, ice cream and crime rate, यहाँ पर, ice cream और crime rate के वीच में, positive correlation है, means, एक variable बढ़ रहा है, so second भी increase हो रहा है, so यहाँ पर cause and effect relationship नहीं हो रहा है, क्या ice cream के वज़े से, crime rate increase हो रहा है, नहीं, हम यहाँ पर correlational research में, cause and effect relationship, find out नहीं करते है, so that is why, core relational does not imply causality, or causation, okay, core relational research, जरूरी नहीं है के, cause and effect relationship show कर, that's why here option is incorrect, then we have option B, is used to define the problem, so again option B is incorrect, because हम किसी भी problem को define करते है, understand करते है, in exploratory research, not in core relational research, that's why here again option B is incorrect, then we have option C, the researcher does not manipulate the variables, yes, it is correct about core relational research, because core relational research में, research of past events, जो past data होता है, और जो already existing data होता है, जो already data होता है, उसी data को use करते है, to show, or to find the relationships, between the variables, okay, that's why here option C is the right answer, next question, in an experiment, the researcher manipulates the dash variable, and measure the dash variable, so students, इस question में हमें find out करना है, कि experiment, or you can say, in experimental research, हम कौन से variable को manipulate करते है, और कौन से variable को measure करते है, in experimental research, independent variable को manipulate करते है, और dependent variable को measure करते है, और independent variable का क्या effect होरा है, dependent variable पर यह find out करते है, So, remember students, in experimental research, in experimental research, researcher independent variable को manipulate करते हैं और you can say change करते हैं. Whereas, in co-relational research, co-relational research में researcher किसी भी variable को manipulate और you can say change नहीं करते हैं. This is the major difference between experimental research और co-relational research. So, yes, in experimental research, researcher independent variable को manipulate करते हैं और dependent variable को measure करते हैं. That's why here option A is the right answer. Moving on to the next question. In co-relational problem, both variables are. So, students, this question में में find out करना है. Co-relational research में जो दोन भी variables होते हैं वो कैसे होते हैं? So, let's see option A equal. No, it is incorrect. Because co-relational research में variables equal हो, यह जरूर नहीं है. It is not necessary. That's why here option A is incorrect. Then option B unknown. Again, here option B is incorrect. Because co-relational research में already हमारी पास data present होता है. That's why here option B is incorrect. Then here option C fixed. Again option C is incorrect. Because आप co-relational research में आप variables को fixed नहीं कर सकते हो. अगर आप fix करोगे. So, वो constant हो जाएगा. That's why here option C is incorrect. Then we have option D random. Yes, it is correct. Co-relational research में variables random होते हैं. Or students, remember this is very important point. This is the property of co-relational research. जापर अपर वारिबस राएबस राएबस होते हैं. That's why here option D is the right answer. So students, I hope the concept of co-relational research is clear to everyone. And thank you for watching this video. See you tomorrow with another video.